हाय फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है आज फिर से प्रभात क्लासेस में। पिछली कक्षा में हम लोगों ने कक्षा में हम लोगों ने CLASS 8 का वर्ग और वर्गमूल के विषय में पढ़ा और प्रश्नावली 2.1 बन, बनाया। आज हम लोग 2.2 करने के पहले, प्रश्नावली 2.2 बनाने के पहले कुछ बातों को ध्यान से समझेंगे, उसके बाद प्रश्नावली 2.2 बनाएंगे। पिक्ष क्लास 6 में हम लोगों ने त्रिकोणीय संख्या के बारे में पढ़ा था। क्या है त्रिकोणीय संख्या? तो देखिएगा इस तरह से 1 2 ये त्रिकोण बनाता है, त्रिकोणीय संख्या। एक संख्या 1 3, उसके बाद 6, 6 के बाद 10, 10 के बाद 15, 15 के बाद 21, ये त्रिकोणीय संख्या बनाता है। कैसे बनाता है तो ये हम लोग दिखा रहे हैं, पैटर्न आपको बना के दिखा रहे हैं कि त्रिकोण की तरह ये बनेगा। आप देखिए ऐसे करके त्रिकोण ये बन रहा है और इसको हम लोग त्रिकोणीय संख्या बोल रहे थे। 1 3 6 10 15 21, इस तरह से संख्या जो है इसको त्रिकोणीय संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्रिकोणीय संख्या। तो अब त्रिकोणीय संख्या तो क्लास 6 में पढ़े, तो क्लास 7 में इसका हम लोग क्यों यूज कर रहे हैं? तो क्लास 7 में क्या देखेंगे हम लोग, जब दो क्रमागत त्रिकोणीय संख्या को लेते हैं, उसका योग जो ले लेते हैं, दो लगातार त्रिकोणीय संख्या को अगर लेके जोड़ते हैं तो वो एक किसी संख्या का वर्गमूल के बराबर होगा, वर्ग के बराबर होगा। ठीक है, दो लगातार संख्या का योग जो होगा वो वर्ग संख्या होगा। अगर 3 और 6 लिए तो 9 होता है, जो कि 3 का वर्ग है। 6 प्लस 10 लिए तो 16 होगा, जी 4 का वर्ग है। अगर आप 10 जोड़ 15 लेते हैं तो 25 होता है, जो कि 5 का वर्ग है। फिर 15 जोड़ 21 अगर लिए तो 36 होता है, जो कि 6 का वर्ग है। अगर 21 जोड़ 28 लिए तो 39 होगा, जो कि 7 का वर्ग है। इस तरह से ये चलता जाएगा सीक्वेंस, और इसको हम लोग कहते हैं वर्ग संख्या त्रिकोणीय। अगर हम कैसे ये बनाता है तो देखिए, अगर आप ले रहे थे ये संख्या, हम ये दिखा रहे हैं 1 2 3 4, ये 15 लिए हम यहाँ, तो 15 के, तो फिर इधर से अगर हम ऐसे कोई उसको उलट के रख दिए, 15 के साथ कितना हम जोड़ रहे हैं, 15 10, 10 अगर ऐसे उलट के इस पे रखते हैं तो ये पंद्रह था और इधर भी ले लिए, दूसरा कोई संख्या ले लिए अगर ऐसे करके, तो देख रहे हैं कि ये वर्ग बनाएगा और इसको हम लोग त्रिकोण की तरह बनता है, इसलिए इसको हम लोग त्रिकोणीय संख्या को जब हम दो त्रिकोणीय लगातार त्रिकोणीय संख्या को जोड़ते हैं तो वो क्या होता है, प्रकृत संख्या के वर्ग के बराबर होगा। अब हम लोग पढ़ेंगे दो क्रमागत वर्ग संख्याओं के बीच कितनी संख्या है। अगर मान लेते हैं दो लगातार संख्या चार और पाँच लिए, तो चार का वर्ग और पाँच के वर्ग के बीच कितना प्राकृतिक संख्या होगा, तो चार का वर्ग होगा सोलह और पाँच का होगा पच्चीस। तो सोलह और पच्चीस के बीच कितना संख्या है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पच्चीस माइनस सोलह बराबर नौ संख्या, उसमें से एक और घटा देंगे क्योंकि इसमें से एक संख्या छोड़ रहे हैं, एक जुट रहा था इसलिए एक, तो आठ संख्या है। आठ संख्या इसके बीच है जो कि पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, यानी दो क्रमागत वर्ग प्रकृत संख्या के वर्ग के बीच कितना संख्या निकलेगा वो जो कि पूर्ण वर्ग नहीं होगा, इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, पढ़ेंगे। तो इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, कैसे हम लोग सूत्र, अगर मान लीजिए पहला प्रकृत संख्या एन है और दूसरा एन प्लस वन है, तो इसका वर्ग जो होगा एन स्क्वायर और इसका वर्ग, तो ये एन स्क्वायर और यहाँ इसको तोड़ेंगे ए प्लस बी का होल तो N square plus two N plus one, ठीक है, N square plus two N plus one. तो अब इसको इसमें माइनस करेंगे तो टू एन प्लस वन आएगा, इसको अगर इसमें घटा देंगे एन स्क्वायर को तो कट जाए टू एन प्लस वन आएगा, तो एक संख्या गिनती में है, एक घटा देंगे तो टू एन, यानी कि अगर किसी भी संख्या के बारे में अगर बोल दे, जैसे कि पाँच और छः के बीच बोलेगा, पाँच और छः की वर्ग के बीच कितने प्रकृत संख्या है जो कि पूर्ण वर्ग नहीं है, तो कैसे निकालेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका सूत्र है सिंपल टू एन, टू और एन का मान जो छोटा वाला है संख्या वो टू इंटू फाइव दस, यानी कहने का अर्थ हुआ पच्चीस, पाँच का वर्ग पच्चीस और छः का वर्ग छत्तीस, पच्चीस और छत्तीस के बीच दस संख्या है जो कि पूर्ण वर्ग नहीं है। इसको निकालने के लिए देखिए हम लोग क्या करेंगे कि छत्तीस माइनस पच्चीस आप अगर कीजिएगा तो ग्यारह आ रहा है, ग्यारह में एक घटा देंगे तो दस, दस संख्या ऐसा है जो कि पूर्ण वर्ग नहीं है। तो ये चीज़ हम समझाना रहे इसलिए है क्योंकि एक्सरसाइज बनाने में इसका आपको प्रयोग होगा। अगला है विषम संख्याओं का जोड़ पे योग। अब हम लोग जितना विषम संख्या है उसको अगर दिखाते हैं तो दो लगातार विषम संख्या का योग क्या है और कैसे हम लोग क्या कर रहे हैं ये देखेंगे। एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह। एक जोड़ तीन अगर लिए, एक एक जो है एक का वर्ग है, एक जोड़ तीन चार यानी दो का वर्ग है, एक जोड़ तीन जोड़ पाँच अगर लगातार तीन गो को लिए तो ये हो गया नौ जो कि तीन का वर्ग है। फिर एक जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ सात यानी सोलह जो कि चार का वर्ग। अगर हम लोग लेते जाएंगे, सबको जोड़ते जाएंगे तो क्या देख रहे हैं, पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो रहा है। यानी कि चार लगा एक संख्या लिए तो एक का वर्ग था, दो संख्या लिए तो दो का वर्ग हुआ, तीन संख्या है तो तीन का वर्ग है, चार संख्या अगर लगातार लिए तो चार का वर्ग है, पांच संख्या अगर लगातार हम लोग क्रमागत संख्या विषम संख्या को ले रहे हैं तो पाँच का वर्ग के बराबर। यानी कि जितनी संख्या लगातार हम विषम संख्या को जोड़ रहे हैं वो उतना का वर्ग हो जाएगा। कितना संख्या है यहाँ, एक दो तीन चार पाँच, पाँच छः, तीन चार पाँच यानी पच्चीस होगा, पच्चीस जो है पाँच का वर्ग है। तो इसका हम लोग प्रयोग भी कर सकते हैं। अगर कोई संख्या दिया रहे, मान लीजिए पच्चीस दिया हुआ है, पच्चीस दिया हुआ है, कहता है कि पूर्ण वर्ग संख्या है या नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, घटाना शुरू करेंगे विषम संख्या। पहला एक घटाएंगे तो चौबीस, फिर चौबीस में से तीन घटाएंगे तो इक्कीस, इक्कीस में से ये पाँच घटाएंगे तो हो जाएगा सोलह, फिर सोलह में से सात घटाएंगे तो नौ, फिर नौ में से पाँच सात नौ घटा दिए तो जीरो। अगर इस तरह से क्रमागत विषम संख्या घटाने के बाद कोई संख्या में शून्य प्राप्त होता है तो वो पूर्ण वर्ग संख्या है, अगर शून्य प्राप्त नहीं होगा तो पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। ये एक तरीका हो गया खोजने के लिए कि कोई संख्या, जैसे मान लीजिए कोई संख्या दिया हुआ है, आप मान लीजिए तीस, तो तीस पूर्ण वर्ग संख्या है या नहीं, ये देखिए हम कैसे निकालेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, तीस में पहले पहला संख्या कौन है विषम, एक, तो ये आएगा उनतीस, फिर उनतीस में तीन घटाएंगे तो छब्बीस, फिर छब्बीस में से पाँच घटाएंगे तो इक्कीस, इक्कीस में सात घटा देंगे तो हो जाएगा चौदह, चौदह में नौ घटाएंगे तो पाँच, पाँच यानी शेष बच रहा है, क्योंकि अब जो है पाँच में से यहाँ ग्यारह घटाना होगा जो कि नहीं घटेगा, इसलिए शेष यहाँ बच रहा है कुछ, इसलिए ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तीस पूर्ण वर्ग संख्या आपका नहीं है। ठीक है, तो ये विषम संख्या के जोड़ करने का तरीका और घटाने के तरीका से एक नया चीज़ हम सीखें कि कैसे क्या। उसके बाद है क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग। क्रमागत प्राकृत संख्या का योग क्या है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। क्रमागत प्राकृत संख्या का योग, ठीक है, जैसे कि तीन, पहला हम लोग देखेंगे कुछ वर्ग संख्या जो है तीन स्क्वायर नौ, इसको हम लोग क्रमागत चार और पाँच का जोड़ है। फिर चार स्क्वायर सोलह, किसके किसका जोड़ है जी, ये आपका जोड़ है बारह, चार स्क्वायर सोलह, चार नहीं ले, चार जो है ये सोलह लगातार विषम संख्या यानी क्रमागत जो है चार नहीं, यहाँ पाँच के बारे में दिखा रहा है, पाँच स्क्वायर बराबर होता है पच्चीस, यानी ये हो जाएगा लगातार में इक्कीस जोड़ चौबीस या नहीं बारह जोड़ तेरह, ठीक है, बारह जोड़ तेरह है। फिर इसके बाद है सात का स्क्वायर, यानी कि कह रहा है कि किसी भी विषम संख्या के वर्ग के दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। फिर इसी तरह से कह रहा है कि दो क्रमागत विषम या सम संख्याओं का गुणनफल, दो क्रमागत सम संख्या या विषम संख्या अगर लेते हैं लगातार तो उसका जोड़ जो होगा कितना के बराबर होगा। तो दो क्रमागत सम संख्या का गुणनफल अगर लेते हैं तो एक गुना तीन अगर लिए तो तीन आएगा, इसको हम लोग लिख सकते हैं कितना, दो स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, दो स्क्वायर माइनस वन। अगर तीन गुना पाँच लिए तो पंद्रह, पंद्रह आ गया, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं चार स्क्वायर माइनस वन। तो इस तरह से हम लोग कह सकते हैं, ठीक है, चार स्क्वायर माइनस वन। अगर हम लोग पाँच गुना पैंतीस, पाँच सौ पैंतीस, तो छः स्क्वायर माइनस वन, इस तरह से कह, कहेंगे। तो क्या देखते हैं, दो क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल जो होगा उनके बीच का, उनके बीच के सम संख्या के वर्ग से एक कम होता है, उनके बीच का सम संख्या से एक कम, जैसे कि तीन और पाँच के बीच का सम संख्या चार है, तो हम क्या देख रहे हैं, तीन चार पाँच, तीन, ये दोनों क्रमागत संख्या को अगर गुना किए तो चार के वर्ग से एक कम है। इसी तरह से अगर दो सम संख्या लगातार सम संख्या का वर्ग सम संख्या को गुना करते हैं, चार दूना आठ, आठ जो है विषम संख्या, इसके बीच का विषम संख्या क्या है तीन, तीन के वर्ग से एक कम होगा। तो ये एक तरीका और मिला हमको बनाने के लिए, बताने के लिए। तो अभी तक में हम लोग देखे क्या क्या हम लोग समझे। पहला तो समझे त्रिकोणीय संख्या, जो क्लास सिक्स में पढ़े थे, त्रिकोणीय संख्या जो है, त्रिकोणीय संख्या को अगर दो लगातार त्रिकोणीय संख्या को जोड़ते हैं तो वो वर्ग संख्या प्राप्त होता है। दूसरा पढ़े कि लगातार दो क्रमागत या दो लगातार वर्ग संख्याओं के बीच कितनी प्राकृत संख्या है वो निकालने का तरीका क्या है कि जो छोटी वाली संख्या उससे दुगुना होगी। तीसरा विषम संख्याओं का जोड़, यानी कि लगातार विषम संख्या को जोड़ते जाए तो वो वर्ग संख्या के बराबर होगा। जितनी संख्या, जितनी विषम संख्या आप लीजिएगा उतने का वर्ग के बराबर उसका योग होगा। या हम उसको उसके द्वारा विषम संख्या को घटाते हुए, क्रमागत विषम संख्या को घटाते हुए किसी भी संख्या को ये जान सकते हैं कि वो सम है या विषम है, वर्ग है या नहीं है। उसके बाद हम लोग पढ़े क्रमागत संख्या का योग, प्राकृत संख्या का योग। अगर विषम संख्या का वर्ग लेते हैं तो वो दो कर लगातार संख्याओं का योग के बराबर होगा। उस उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि अगर दो क्रमागत विषम संख्याओं को गुणा करते हैं तो उनके बीच पड़ने वाले सम संख्या के वर्ग में वर्ग से एक कम या वर्ग से एक माने कम होगा, उस, उसका जो जो गुणनफल होगा उससे एक कम या एक हरदम कम होगा, ये पढ़े। और अब चलते हैं प्रश्नावली दो दशमलव दो में। प्रश्नावली दो दशमलव दो आपका क्या कह रहा है, हम सवाल बता रहे हैं। प्रश्नावली दो दशमलव दो, पहला प्रश्न है, योग संक्रिया किए बिना योगफल ज्ञात कीजिए। देखिए अभी जो हम लोग पढ़े लगातार क्रमागत विषम संख्या का जोड़, इसका योगफल बिना जोड़े बताना है, बिना जोड़े। तो यहाँ पर कितना संख्या लिए, एक दो तीन चार पाँच, यानी पाँच के वर्ग के बराबर होगा पच्चीस होगा। यही बात अभी हम पढ़ा भी रहे थे आपको। उसके बाद लिया है तेरह तक, तो एक जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ नौ जोड़ ग्यारह जोड़ तेरह, कितना संख्या इसमें है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी सात के वर्ग के बराबर उनचास होगा। फिर तीसरा संख्या क्वेश्चन है इक्कीस तक आपका लिया, एक जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ नौ जोड़ ग्यारह तेरह जोड़ पंद्रह जोड़ सत्रह जोड़ उन्नीस जोड़ इक्कीस, इसमें कितना संख्या जाएगा, यहाँ तक सात था, आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह का वर्ग के बराबर यानी कि एक सौ इक्कीस होगा इसका योग। ये हम लोग पढ़े भी थे। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं के वर्गों के बीच कितनी प्राकृतिक संख्या है लिखिए। इसके लिए भी हम बताएं। बोल रहा है तैंतालीस का वर्ग, सॉरी तैंतालीस के वर्ग और चौवालीस के वर्ग के बीच कितना संख्या होगा। तो इसके लिए हम लोग सूत्र पढ़े थे कि ये जो होगा टू एन के बराबर होगा, टू इंटू तैंतालीस यानी कि तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, छियासी संख्या होगा इसके बीच, इसके वर्गों के बीच जो है छियासी संख्या। फिर है चौदह और पंद्रह के बीच कितना संख्या होगा, तो दो गुना एन, चौदह छोटा वाला संख्या एन, तो अट्ठाईस संख्या होगा। तीसरा है चौंतीस और पैंतीस के बीच, चौंतीस और पैंतीस के बीच कितनी संख्या होगी, तो दो गुना चौंतीस यानी चार दूना आठ, तीन दूना अड़सठ संख्या होगा। इस तरह से आपका ये समाप्त हो गया। इस तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं को दो क्रमागत पूर्णांकों के योग के रूप में लिखिए। दो क्रमागत पूर्णांकों के योग के रूप में लिखना है। तेईस, ये भी पढ़े थे कि विषम संख्या जो होगा वो किसके बराबर होगा, तीसरा का पहला। तेईस का वर्ग जो होगा, तेईस का वर्ग जो होगा तो क्रमागत विषम संख्या हम लोग लेते हैं तो किसके बराबर होगा, तो अगर तेईस का वर्ग बोल रहा है तो वहाँ पे हम लोग लगातार देखेंगे किसके बराबर है, जोड़ के निकाल लेंगे। पंद्रह, पंद्रह का वर्ग जो होगा एक बारह जोड़, पंद्रह का वर्ग जो होगा बारह जोड़ पन, ये आप दो दो क्रमागत संख्या का योग के पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस जो है लगातार अगर लेते हैं तो एक सौ एक सौ बारह और एक सौ तेरह, एक सौ बारह और एक सौ तेरह के बराबर। इस तरह से आप जोड़ के निकाल लीजिएगा। और इसी के साथ प्रश्नावली दो दशमलव दो समाप्त होता है। आगे देखते रहिएगा। Thank you.